एक बहुत ही दुगस समाचार जो है वो जमु कश्मीर के किश्तवार जिले से आ रहा है जहां देरात को बादल फटने से काफी जादा नुकसान जो है वो देखने को मिला है और ये भी बताया जा रहा है कि चार लोगों की बादल फटने से मृत्य हो गई है और पच्चीस से जादा लोग जो है वो लापता है इस वक्त ये पूरी खबर जो है ये जो अभी आप वीडियो देख रहे हैं ये वहीं के हैं किश्तवार इलाके के हैं जहां सुबह से ही अभी जो आर्मी जमु कश्मीर पुलीस और SDR की टीम जो है वो वहाँ पर मौजूद है और उनकी द हिमाचल की भी बात की जाए तो हिमाचल में भी दो बाढ़ जो है वो बातल फट चुका है जिसका नुकसान आप लोगों ने देखा होगा कितना नुकसान हुआ है अभी हाली अभी एक वीडियो सामने आये थी जिसमें पुल भी डाय चुका था और लोग की मृत्य हो गए थी जिसमें एक डॉक्टर भी थी और काफी बड़ा हाथसा था यह सामने आया था और अभी जम्मू कश्मीर की बात की जाए तो किष्टवार में भी सामने देखा जा रहे की छोटे-छोटे पुल थे दर्याओं पर चार के करीब वह भी टूड़ चुके हैं यह वीजूल साब देख सकते हैं यह वही के हैं अभी फिलहाल वहाँ पर SDRF की टीम की बात की जाए वो लगी हुई है जम्मू कश्मीर पुलीस जो है वो अपना काम कर रही है और साथ ही बात की जाए आर्मी की तो उनका भी सहारा लिया जाए और साथ में ही रेस्क्यू टीम के साथ साथ हैलीकप्टर के ही सहारे से भी ल उसमें ये बताया जा रहा है कि चार लोगों की जिम्रित्व है, इस बादर फटने से जो वहां पर सेलाब आया है, पानी का, उसमें वो ये देखिए, ये जम्मौ कुश्मी पुलीस के वहां पर पुलीज के दूरा ये, उनको रात को ही इत्रा किया जा रहा है कि बारिस जो है यह जब वारिश वहाँ पर स्टार्ट हुई थी और जो पानी का सलाब था वो अपने चरम पर पहुंच रहा था तो तब पुलिस की टीम वहाँ पर पहुंचे और उनके द्वारा नौस किया जा रहा था कि कुई कि जब भी सलाब आता है वो बारिश होने लगती है तो लोगों का हजुम काफी जादा जो है देखने को मिलता है जब तबी जनता है वहां से दूर चली जाएए कुछ भी घटना जो है वो हो सकती है और यही हुआ बादल फटा और यह भी बताय जा रहा है कि जो यह इलाका है क्योंकि दूर दराज का इलाका है वहाँ पर गारिया जो है डिरेक्टली नहीं पोच्छती है भी रोड वहां पर नहीं बादल फटने की वज़े से और चार लोगों को अभी जो है निकाला गया है जिनकी मृत्य हो गई है जो सामने दिख चुके हैं लेकिन बाकी जो लोग हैं उन्हें अभी भी ढूनने का काम किया जा रहा है काफी प्रॉब्लम जो है वहाँ पर टीम को हो रही है क्योंकि बादल देखा जा रहा है कि 25 लोगों को ढूंडने का काम किया जा रहा है वहीं अगर डॉक्टर चुतेंदर सिंग की बात की जाए क्योंकि उन्हें की कॉंसिट्वेंसी है उन्हें के अंदर यह सारी चीज़े आते हैं उनकी तरफ से भी जो है टूइट किया गया है कि आख इसमें अभी भी बताय जा रहा है कि चार लोगों को मृत्यू और अभी खबर आ रही है कि एक व्यक्ति की और जो है वो मृत्यू का आंकड़ा जो है वो जो अभी सूतरों के हवाले से पता लग रहा है कि पांच लोगों की मृत्यू जो है वो हो चुकी है जिनकी जो बाड से कि इन इन इलाकों से दूर रहे और पूरी जो एरिया है उन्हें फिलहाल इलर्ट पर रखा गया है यह देखे मैं फिर से आपको फटा दू कि क्या करें हिट अपने मत अपने अपने गरों की तरफ देखे जाओ अर आप बने बैल्य मोर्रज़ा खर प्ले है अंचश्च करें अपनों कजित से करें अपने चांटे जेऊ इडू करें पर बहुत Motor के पास किया है प्लीज अपने अपने गरों की तरफ चले जाओ जब पर एलिया वहां पर चले जाओ और आप भी ये हमेशा ध्याएं में रखे क्योंकि जब भी तवी नदी में भी बाड आती है या किसी और एलिया में बाड आती है तो उसके नजदीक ना जाएं उससे दूर चले जाएं क्योंकि इसी से ज़ादा मुश्किले जो है रेस्क्यू टूम को भी सामने आती है और आम जनता जो है फिर उसकी चपेट में आ जाती है अभी हम आपको बताएं कि किन किन इलाकों में फिलहाल जो है रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है उन इलाकों के बारे में आपको बता दू ये गुलाबगड की जो अभी बाड आई है उसके बाद से पुल डोडा ठाठरी गुलाबगड पाडर इन इलाकों में रेड अलर् और जितने भी नाले हैं उनको भी उनके पास भी जाने से मना कर दिया है एडमिशेशन दोरा पुलीस की टीम के दोरा ने कहा है कि अभी रैड अलर्ट है भी बिलकुल उन एरिया में मज़ जाए जहां पर बारिश का अंदेजा का भी जादा है और यह जो है यह गुलाबकर का जो चशोती गाउं हैं वहां पर बादल फटा है दो बादल मैंने पहले कहा एक यह था एक डच्चन इलाके में जो हंजर इलाका है वहां पर बादल फटा है जहां पर आठ मकान आठ से नू मकान बताय जा रहे हैं डह चुके हैं जिसमें 30 सदस्य थे पांच की अभी जो गए थी और क्योंकि कोविड का एपरोप्रेट बिहेवर बनाने के लिए ये खिश्टवार की जो मचेल यातरा है ये कैंसल की गए थी यह का गया था कि अभी हम इस तरह का इंतजाम जो है वो नहीं कर सकते हैं कुछ भी हो सकता है और साथ में क्योंकि मौसम काफी जादा उ दिनों में खराब हो रहा था ये भी अंदाजा लगाया जा रहा था कि मौसम खराब होने से ये चीजें हो सकती हैं और वैसा ही हुआ फिलहाल जो भी लोग लापता है उन्हें ढूनने का काम जो है वो किया जा रहा है और आप भी लोग जो है सतर करें क्योंकि अभी आपने जा रहे थे और इस तरह से काफ़ी ज़ादा भी भी मुशकिला सामने आरे हैं कि लैंडसलाइड लगातार होती रहती है और कभी कभी कहीं भी अगर देखा जाए लगातार होती रहती रहती है इन और C को में मज जाई जहां पर लैंड स्लाइड है और जहां पर भी रोड खराब है क्योंकि इस तरह की द्रोगटना किसी के साथ भी हो सकती है उसमें कोई भी इस द्रोगटना का शिकार हो सकता है तो फिलहार यह बड़ी अपडेट थी किष्टवार से जहां यह दुखत समाचार जो है वो सामने आया है दीवा बंडारी के साथ राहूल सिंग दे स्टेट सेंटरल के लिए